अमेज़ोन पे अगर आपका अकाउंट सस्पेंड हुआ है तो आप plan of action क्या लिखेंगे? अगर आपका अकाउंट सस्पेंड हुआ है कस्टमर सर्विस परफॉर्मेंस की वजह से तो यहाँ पे आपको plan of action लिखना पड़ेगा। ऑर्डर डिफेक्ट रेट काउंट होता है आपका नेगेटिव फीडबैक पे A to Z guarantee claim पे और चार्जबैक क्लेम पे। यहाँ पे Amazon ने आपको टारगेट दे रखा है कि वन परसेंट के अंडर है, अगर उससे नीचे है तो Amazon उसको कुछ नहीं मानता। यानी कि अगर सौ में से आपको एक ऑर्डर नेगेटिव फीडबैक आ रहा है तो Amazon उस पर कोई ध्यान नहीं देता, यानी कि कोई ऐसी इशू की बात नहीं है। लेकिन अगर ज़्यादा हो रहा है नेगेटिव फीडबैक आपके सौ में आपने शिप करें और आपको पाँच नेगेटिव फीडबैक आ गए तो यहाँ पे Amazon आपको नोटिफिकेशन देगा या फिर आपका अकाउंट भी सस्पेंड हो सकता है। इसी तरीके से आपको अगर सौ में से एक आध क्लेम आया तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वन परसेंट यहाँ पे ऑलरेडी Amazon ने छूट दे रखी है आपको। लेकिन ज़्यादा क्लेम आ रहा है तो फिर आपको वहाँ पे सस्पेंड भी हो सकता है, या फिर चार्जबैक क्लेम ज़्यादा आ रहे हैं, वन परसेंट से ऊपर जा रहा है आपका, तो यहाँ पे आपको जो है plan of action लिखना पड़ता है या फिर आपका अकाउंट सस्पेंड हो जाता है। जब अकाउंट सस्पेंड होता है तो यहाँ पे हमसे Amazon पूछता है कि ये अकाउंट सस्पेंड हुआ है, आपकी ये वजह है, यानी कि आपको नेगेटिव फीडबैक ज़्यादा आ रहा है, आप कस्टमर को सर्विस नहीं दे पा रहे हैं। तो फिर वहाँ पे plan of action के लिए Amazon बोलता है कि आपका क्या plan of action है, फ्यूचर में आप इसको किस तरीके से हैंडल करेंगे, ये जो डिफेक्ट आया है नेगेटिव फीडबैक की वजह से, इसमें आप क्या आ, मतलब इसमें क्या आप बेटर करेंगे कि आगे ये ना हो। तो आप लिखते हैं कि मैं नया सेलर हूँ, मुझे नहीं पता था, जो भी कॉम्प्लायंसेस जो भी पॉलिसी है कस्टमर को लेकर Amazon में, मैं उसको फुलफिल करूँगा और आगे से ये गलती नहीं होगी। तब वो आपका जो सस्पेंशन हुआ होता है उसको Amazon रिमूव कर देता है, एक्टिव कर देता है अकाउंट। दूसरा रीज़न है यहाँ पे आपका पॉलिसी कॉम्प्लायंसेस की वजह से। पॉलिसी कॉम्प्लायंसेस क्या है कि जैसे मान लीजिए आपने प्रोडक्ट लिस्ट किया, किसी की मैपिंग कर दी, अब वो ब्रांडेड आइटम था, प्राइवेट सेलर अपने ब्रांड रजिस्टर्ड करा के कर रहे हैं, तो वहाँ पे आपको जो है ये पॉलिसी कॉम्प्लायंस की कंप्लेन आ जाती है। या फिर कोई प्रोडक्ट के रिलेटेड है, कस्टमर कंप्लेन करता है, या सेफ्टी से रिलेटेड है, कोई भी ऐसी पॉलिसी जो आप यहाँ पे देख रहे हैं लिस्टिंग से रिलेटेड, रेस्ट्रिक्टेड प्रोडक्ट पॉलिसी या फिर ये अदर पॉलिसी वायलेशन, जो भी इनसे रिलेटेड कंप्लेन्स आती है, तो यहाँ पे Amazon आपका अकाउंट सस्पेंड कर देता है या फिर लिस्टिंग रिमूव कर देता है। तो अब इसके लिए क्या करना है आपको, इसके लिए जैसे लिस्टिंग आपकी Amazon ने यहाँ पे वन कंप्लेन लिखी है, सपोज आपका प्रोडक्ट जो है कंडीशन सही नहीं है प्रोडक्ट की, तो यहाँ पे वन कंप्लेन आपको आ जाएगी, तो उसके लिए आपको लिखना पड़ेगा, अपील करनी पड़ेगी। तो वहाँ पे आप अपील में लिखेंगे कि ये प्रोडक्ट आपका नया है, तो Amazon आपसे उनकी सारी इमेजेस मांगेगा, टैग मांगेगा, ब्रांड लेटर मांगेगा, अगर किसी का ब्रांड आप बेच रहे हैं, तो ये सब रिक्वायरमेंट है वो आप देंगे, फिर Amazon उसको चेक करेगा, फिर उसको रिमूव करेगा। या फिर इसकी वजह से अगर अकाउंट सस्पेंड होता है, सपोज आपने किसी की मैपिंग करी और वो अनरजिस्टर्ड मतलब उससे आपने ऑथराइजेशन लेटर नहीं लिया और उसको डायरेक्ट मैपिंग कर दी, सिर्फ इनवॉइस के बेसिस पे आप उसको लिस्टिंग कर रहे हैं, मैपिंग कर रहे हैं, तो वो अमेज़न नहीं मानेगा, क्योंकि रिक्वायरमेंट होती है अमेज़न की ऑथराइजेशन लेटर और इनवॉइस। अगर ये दोनों नहीं फुलफिल कर रहे हैं तो यहाँ पे आपका अकाउंट सस्पेंड हो सकता है। लेकिन यहाँ पे आपको अपील का ऑप्शन भी आता है कि अगर ये जो गलती हुई है इसको आप किस तरीके से हैंडल करेंगे, तो वहाँ पे लिखेंगे कि ये जो इनवॉइस है ये ओरिजिनल है और आगे ऑथराइजेशन रिक्वायरमेंट थी वो मुझे नहीं पता था, वो आप प्रोवाइड कर दीजिए, अमेज़ॉन आपका अकाउंट ओपन कर देगा। तो ये एक पॉलिसी कॉम्प्लायंसेस की वजह से भी आपका अकाउंट सस्पेंड होता है। तीसरा है यहाँ पे शिपिंग परफॉर्मेंस। अब शिपिंग परफॉर्मेंस क्या है? शिपिंग परफॉर्मेंस यानी कि कोई सेलर शेड्यूल कर रहे हैं टाइमिंग, जैसे एक ग्यारह से एक बजे का टाइम आता है शेड्यूल करने का और आप ग्यारह से एक बजे के बीच में ऑर्डर रेडी नहीं है, कोरियर आया, उन्होंने यहाँ पे लेट डिस्पैच कर दिया, तो वहाँ पे वो लेट डिस्पैच काउंट हो जाएगा। इसी तरीके से कैंसिलेशन रेट, कोई सेलर अगर कैंसिल कर रहे हैं तो सौ में से दो परसेंट तक की छूट है, टू परसेंट की छूट है यहाँ पे कैंसिल में भी और लेट में भी। और ये अगर आपका ज़्यादा होता है तो यहाँ पे नोटिफिकेशन आता है और कई बार सस्पेंड भी हो जाता है। तो सपोज आपका यहाँ पे लेट डिस्पैच जो है ज़्यादा हो जाता है, तो आप यहाँ पे plan of action क्या लिखेंगे कि हाँ मुझे गलती हुई है, मुझसे पैकिंग नहीं हो पाई है और आगे इन फ्यूचर नहीं होगी, मैं अपने नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ बढ़ाऊंगा, जो भी मेरा ऑफिस में जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं मैं पैकिंग के लिए स्पेशल यहाँ पे कहूँगा ताकि लेट डिस्पैच ना हो आगे से। इसी तरीके से कैंसिलेशन के लिए अगर आपका ये आता है नोटिफिकेशन कि आपने कैंसिल किया है और इसकी वजह से आपका अकाउंट सस्पेंड होता है, तो आपसे plan of action मांगा जाता है। तो आप क्या plan of action लिखेंगे कि ये जो इन्वेंट्री है मैं इसको टाइमली अपडेट करूंगा, चेक करूंगा कि मेरे पास है नहीं है, आगे से कैंसिल नहीं होगा। तो इस तरीके से आप plan of action लिखेंगे तो अमेज़ॉन उसको क्रॉस वेरीफाई करेगा कि हाँ नए सेलर हैं, गलती हो सकती है, मान के आपका अकाउंट रीओपन कर देंगे।